Good morning students, today we are going to start our next chapter, chapter number 10, cooking. Cooking क्या होता है, जैसे जो भी हम food बनाते हैं, cooking, उसके बारे में हम study करेंगे, cook करते हैं जो. Let's start, all of us need food to stay fit and healthy. हम सभी को किसकी जुरूरत होती है, healthy रहने के लिए, safe मन रहने के लिए, fit रहने के लिए, किसकी नीड होती है, food के, early humans ate raw food because they did not know how to cook. जो early humans है, means जो पहले का आदी मानव था, पहले के जो लोग थे, वो क्या करते थे, raw food, raw means कच्चा food खा लेते थे, because क्यों खाते थे, क्योंकि उन्हें यह नहीं जानते थे, कि food को कैसे cook करते हैं. human being started cooking food after the discovery of fire, human being ने कब, जो human है, उसने food कुक करना कब स्टार्ट किया, जब उसने किसकी खोज की, fire की, आग की खोज की, जब उसे आग के बारे में पता चला, फिर उन्हें ने food को cook करना स्टार्ट किया. However, not all food items need to be cooked. उसका मीन क्या है, कि यह जुरूरी नहीं, कि सभी food items को क्या करना पड़े, cook करना पड़े. वेजिटेबल सच एस cucumber, radish and carrot can be eaten. जो हमारी वेजिटेबल हैं, सबजियां, cucumber means, look at the picture, खीरा, radish, moly and carrot. जो हम salad में खाते हैं तो इन्हें हम पका कर नहीं खाते हैं, इन्हें हम ऐसे क्या कर सकते हैं, raw खा सकते हैं, इन्हें पकाने की जुरूर नहीं होती. वेजिटेबल सच एस lady's finger, potato and gourd need to be cooked. जो हमारी वेजिटेबल हैं, जैसे lady's finger है, look at the picture, this is the picture of lady's finger means, बिंडी, potato and gourd करेला, इन्हें cook करने की जुरूरत पड़ती है. cooking makes food soft, जो cooking है, ये food को क्या बना देती है, soft बना देती है, tasty बना देती है, easy to chew. cooking से food क्या हो जाता है, नर्म हो जाता हैं, हमें easily खा सकते हैं और easily उन्हें chew च्बा सकते हैं और digest कर सकते हैं, बचा सकते हैं. it also kills germs present in the food जब किसी भी food को हम cook करते हैं किसी वैजी टेबल को किसी को भी तो उसके बीच जो germs होते हैं जो हमारे लिए harmful होते हैं वो क्या हो जाते हैं मर जाते हैं cook करने से heat से people use different method for cooking a variety of dishes जो लोग हैं वो क्या करते हैं अलग-अलग methods use करते हैं cooking के अलग-अलग dishes बनाने, जैसे हम कितनी dishes बनाते हैं, तो बहुत method होते हैं cooking के, next is cooking with water, we cook food in many ways, जो food है हम बहुत ways में cook कर सकते हैं, अलग-अलग type से cook कर सकते हैं, food को पका सकते हैं, in some method of cooking, what are you used? कुछ ऐसे methods हैं cooking में, जिसमें किया किस के जुरूरत परती है, water means, पानी की जुरूरत परती है, in some methods, food can be cooked without water, कुछ methods में क्या होता है, food कैसे cook किया जाता है, without water, means उसमें पानी की जुरूरत cook करने के लिए नहीं होती, next is boiling, first cooking method is boiling, boiling means क्या होता है, उबाल कर, food जो भी हम उबाल क बनाते हैं, boiling is one of the simplest method of cooking, सबसे easy method, simple means किसी भी चीज़ों कैसे वो boil, boil कर ले, वो एक simplest method है, boiling, the food item along with water is placed in a pan, जो food item है, जिसमें, मतलब जो भी हमने बनाना है, जो भी food हमने बनाना है, उसे हम एक पैन में, कडाईये में, look at the picture, जैसे जे पैन में डाला हुआ है, उसे हम पैन मे डाल कर, और a walk, walk means एक pan shaped bowl होता है, and boil, क्या करते हैं, उस food item को पैन में डाल कर, साथ में क्या डाल देते हैं, पानी डाल देते हैं, और फिर उसे heat पे रख देते हैं, आग पे तो वो boil करना start कर देता है, rice, pulses, vegetables, eggs are cooked by boiling, ये सभी को हम क्या करते हैं, boil करते हैं, milk is boil to kill germs present in it, जो ह हमारा milk है, दूद है, जब हम उसे क्या करते हैं, boil करते हैं, तो उसके बीच जो germs होते हैं, वो kill हो जाते हैं, means मर जाते हैं, next is steaming, जो होजन हम steam से पकाते हैं, means बाप से पकाते हैं, food can be steamed in a pressure cooker और a steamer, जो food है, उसको हम किसमे steam कर सकते हैं, किसी pressure cooker में या फिर किसी steamer में, water is poured in a utensil or boiled, जो water है, उसको हम क्या कर देते हैं, एक utensil बर्तन में क्या कर देते हैं, डाल देते हैं, and फिर उसे क्या कर देते हैं, boil करना, start कर देते हैं, the steam which rises from the boiling water, cooks the food, जैसे हमारा कुकर है, उसमें क्या है, हम जैसे कुछ भी हमने राइस बनाने हैं, जो कुछ भी सबजी बनान हैं, तो वो डाल कर, हम साथ में उसमें क्या डाल देते हैं, उसे टेंसल में, पानी डाल देते हैं, तो उसे उपर से क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं, तो उसके बीच जो water होता है, वो boil करना start कर देता है, तो इससे वो क्या जो उसकी water की, जब वो boil करना start कर देते हैं, उसके steam बन जाते है, बाफ बन जाते है, तो उसके जो हमारा अंदर हमने बोजन डाला होता है, फूर्ड, वो क्या हो जाता है, cook हो जाता है, डोकलाज, इडलीज और मोमोज और cooked by steaming, तो ये फूर्ड सभी क्या करे जाते हैं, steaming से पकाई जाते हैं, steaming food is the best method of cooking as the nutrients are not lost, जैसे क अंदर वाले जो भी nutrients हमारे लिए necessary होते हैं, तक वो क्या नहीं होते हैं, lost नहीं होते, steamed food is healthy because no oil is used, जो steamed food होता है, ये हमारे लिए बहुत healthy, अच्छा होता है, क्योंकि ये किस में नहीं पकाया जाता, वाइल में नहीं पकाया जाता, next is cooking without butter, अब तक हमने जो ये method पढ़े, ste Food is cooked without water by frying, baking, grilling, roasting the ingredients, अब इनी ingredients हम इन 4 methods से पकाएंगे, तो हम इसके बारे में study करेंगे, first is frying, frying क्यासे होता है, किसी चीज़ को fry करना, means तलना, frying is a method of cooking food in hot oil or ghee, जब ये फ्राइं किसमें होता है, जब किसी भी चीज़ को हम घरम तेल में ढालते हैं, उसे fry बोलते हैं, frying करना, When food is completely soaked in hot oil, जब food अच्छी से उसमें बीग जाता है, जो oil है, hot oil है, उसमें बीग जाता है, और ghee in a pan, it is called deep frying, जब किसी भी फूड को पहले हम वाइल डालते हैं, उसे अच्छे से गरम करते हैं, फिर उसको फूड को उसके बीच छोड देते हैं, जैसे हम पकॉड़ा बनाते ह तो वो अच्छे से उस वाइल में बीग जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, डीप फ्राइंग कहते हैं, क्या कहते हैं, डीप फ्राइंग, पूरी समोसा, पकॉड़ा, चिपसार कोट वे डीप फ्राइंग, इन सभी को कैसे बनाया जाता है, डीप फ्राइंग से, when food is cooked in less oil, जो फूड कमों वाइल में कुक किया जाता है, it is called shallow frying, उसे क्या बोलते हैं, shallow frying, जो भी कमों वाइल में, जिसमें थोड़ी थोड़ी वाइल की जुरूरत बढ़ती है, प्रांथा, कटलेट्स, पैनकेक्स, और ओमलेट्स are cooked by shallow frying, इनको किसमें पकाया जाता है, shallow frying में, food cooked rapidly, over high heat, while stirring fast, is called stir frying, जो food हम क्या करते हैं, cooked rapidly, over high heat, पूरी heat पे, high heat पे उसे क्या करते हैं, cook करते हैं, stir करके, ऐसे हिला हिला के उसे बोलते हैं, stir frying, fried food contains a lot of oil, जो fried food होता है, जो हम frying करके बनाते हैं, उसमें बहुत सारा वाइल होता है, and should be eaten less quantities, और हमें उसे कम quantity में, means, ज़्यादा वो food जो fry किया होता है, ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, इसलिए आपको बोलते हैं, कि यासे स्मोसा पकोड़ा ज़्यादा नहीं खाने चाहिए, क्या किया होते हैं, fry कि होते हैं, next is baking, baking is next method, जिसमें क्या है, water की जुरूर्द नहीं पढ़ती, in baking, food is cooked in an oven or microwave में, food is heated for a long time without exposing it directly to flames, इसमें क्या है, food को बहुत लंबे टाइम के लिए, heat के उपर पकाया जाता है, means, सीधे flame means, आपके उपर नहीं, उसकी heat के उपर पकाया जाता है, breads, cakes and biscuits are made by baking, जो हमारे breads हैं, cakes हैं, जिससे बनते हैं, सभी baking से बनते हैं, thanks students, have a nice day.